Hello everyone, welcome again to learn with Itiman. तो देखिए हमारा राजस्थान में चैप्टर नंबर टू पर हम लोग आ गए हैं, इसके क्वेश्चन आंसर आज हम करेंगे। और एक कमेंट में किसी ने कहा कि मैम आपने चैप्टर नहीं पढ़ाया और क्वेश्चन आंसर करवा दिया। देखिए आप लोग ध्यान नहीं देते हो और चैप्टर जो है वो हम लोग पढ़ चुके हैं। इस एट्थ क्लास में दस चैप्टर थे जिनको हमने बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ा। जैसे हमने सिक्स क्लास को complete किया, फिर हमने क्वेश्चन आंसर किए, सेवन्थ क्लास को हमने पूरा अच्छे से पढ़ा, फिर हमने उसके क्वेश्चन आंसर किए। ऐसे ही एट्थ क्लास को हमने पढ़ लिया है और अब हम इसके क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं। ठीक है, तो यदि आपको नहीं पता है तो प्लेलिस्ट में जाकर देखिए, सभी चैप्टर आपको मिल जाएंगे। और दूसरी बात यह है कि कोर्स में जो है एक बच्चे ने कहा है कि मैम आपने जो है वो क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ नहीं दी, जो कल मैंने आपको यहाँ पर चैप्टर जो है क्वेश्चन आंसर करवाए थे। थोड़ा सा आप लोग जो है वो पेशेंस बना के रखिए, क्योंकि कल ही चैप्टर जो है वो पढ़ाया था। एक दिन यदि थोड़ा सा डिले हो जाता है तो कोई बात नहीं, आप लोग जितने सारा जो मैटर आपके पास पहुंच चुका है उसको तो पढ़िए। आपके पास Rpsc की complete history पहुंच गई है, सिक्स से टेन तक की geography पहुंच गई है, polity पहुंच गई है, इकोनॉमिक्स पहुंच गई है, उसको भी आप ध्यान में रखिए, उसको भी याद करते चलिए। ठीक है, और जैसा मैंने कह दिया है कि हर चैप्टर की पीडीएफ आपको मिल जाएगी तो बिल्कुल मिलेगी, तो ये चीज जो है वो आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, जो भी लास्ट ईयर जो एग्जाम हुए थे, reet का हुआ था, 2nd grade का, पटवार का आप देखिए, एसआई का देखिए, पुलिस का देखिए, यहाँ तक कि ग्राम सेवक का प्री का एग्जाम देखिए, इन क्वेश्चन आंसर से बाहर आपका बिल्कुल नहीं गया है। जिसने भी एग्जाम दिए हैं वो सभी बच्चे जानते हैं कि यहाँ से एक सिंगल क्वेश्चन बाहर नहीं गया है। इन बुक्स में से जो क्वेश्चन मैं आप लोगों को निकाल कर देती हूँ उनको आप अच्छे से याद करिए, रटिए, बार बार रिवीजन करिए, जिससे कि एग्जाम आने तक ये आपको बहुत अच्छे से लर्न हो जाए। तो चलिए अब हम स्टार्ट करेंगे। चैप्टर नंबर टू है 1857 का स्वतंत्रता संग्राम और राजस्थान। ठीक है, तो चैप्टर हमने पढ़ लिया था, जिसने नहीं पढ़ा है प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा, चैप्टर अच्छे से पढ़िएगा। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में 1857 की क्रांति का मुख्य कारण क्या रहा? तो जो मुख्य कारण रहा वह रहा कंपनी का राज्यों के आंतरिक शासन में हस्तक्षेप करना, इसके साथ ही राज्यों के आर्थिक मामले में हस्तक्षेप करना, राजनीतिक शासन में हस्तक्षेप करना। तो 1857 की क्रांति जो है उसके ये मुख्य कारण रहे थे। तात्कालिक कारण अलग हैं और उसके बाद जो है मुख्य कारण अलग है।
डूंग जी, जवाहर जी और लोठू जाट ने किस सैनिक छावनी को लूटा? डूंग जी, जवाहर जी और लोटू जाट ने किस सैनिक छावनी को लूटा? ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। नसीराबाद सैनिक छावनी को इन्होंने लूटा था, ठीक है। डूंग जी, जवाहर जी, लोठू जाट ने नसीराबाद सैनिक छावनी को लूटा था। मेरवाड़ा बटालियन की स्थापना कब की गई थी? मेरवाड़ा बटालियन की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना जो है 1834 ईस्वी में की गई थी। तो मुख्य उद्देश्य तो यही था अंग्रेजों का कि कैसे जो सभी रियासतें हैं, राज्य हैं, इनके आर्थिक मामलों में हस्तक्षेप किया जाए, ठीक है। तो यहाँ 1834 ईस्वी में मेरवाड़ा बटालियन की स्थापना की गई। नेक्स्ट देखें क्वेश्चन नंबर फोर, शेखावटी ब्रिगेड की स्थापना कब की गई थी? शेखावटी ब्रिगेड की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना जो है 1834 ईस्वी में की गई थी। तो हमने अभी देखा था कौन सा, हमने देखा कि मेरवाड़ा बटालियन की स्थापना 1834 में की गई, शेखावटी ब्रिगेड की स्थापना 1834 में ही की गई। जोधपुर लीजियन का गठन कब किया गया? जोधपुर लीजियन का गठन कब किया गया? तो एक साल बाद ही 1834 के बाद ही जोधपुर लीजियन का गठन 1835 ईस्वी में किया गया। मेवाड़ के भील कोर की स्थापना कब की गई थी? मेवाड़ भील कोर की स्थापना कब की गई थी? तो कंपनी ने 1841 ईस्वी में मेवाड़ भील कोर की स्थापना की थी, ठीक है। तो ये जो सभी बटालियन थी, इनका जो रख रखाव का खर्चा जो है वह भी उसी राज्य से वसूल किया जाएगा, ऐसा जो है अंग्रेजों ने पहले जो है ये बता दिया था, ठीक है। तो कारण यही था कि जिससे राज्यों के आर्थिक मामलों में हस्तक्षेप जो है वो अंग्रेज पूरी तरीके से कर सकें, इसीलिए इन्होंने मेरवाड़ा बटालियन की स्थापना, शेखावटी ब्रिगेड की स्थापना, जोधपुर लीजियन की स्थापना और मेवाड़ भील कोर की स्थापना की। भारत में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का तात्कालिक कारण क्या रहा था? तो तात्कालिक कारण जो है वह गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग रहा, जो कि कारतूसों में प्रयुक्त हुए थे, ठीक है। एनफील्ड राइफलों में प्रयुक्त कारतूसों में गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग किया गया था, जिसे कि यूज करने से पहले जो है मुंह से खोलना पड़ता था। तो ये सबसे बड़ा जो है वो तात्कालिक कारण रहा था अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का। भारत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत जो है कहाँ से हुई थी? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत भारत में हुई थी मेरठ से, ठीक है। मेरठ में 10 मई अठारह सौ सत्तावन को ये क्रांति जो है वो प्रारंभ हो गई थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान के AGG, agent to governor general कौन थे? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान के AGG, agent to governor general थे जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस।
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मेवाड़, मारवाड़ और जयपुर में पीए यानी पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? तो यहाँ पर जो एजीजी जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस था, उसने अपने पीए जो है विभिन्न रियासतों में छोड़े। मेजर सावर्स है, मैकमोशन है, कर्नल ईडन है। तो मेवाड़ में मेजर सावर्स को तैनात किया, मारवाड़ में मॉक मैसन को, मॉक मैसन कहिए या मैक मैसन कहिए, ठीक है, और जयपुर में कर्नल ईडन, ठीक है। ये नाम याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में कई बार यह ये पूछा गया है कि मेवाड़ की रियासत में पीए कौन था उस समय, मेजर सावर्स, मारवाड़ में मेक मैसन और जयपुर में कर्नल ईडन। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कितनी छावनियां थीं? तो यहाँ पर कितनी छावनियां थीं? छह छावनियां थीं। नसीराबाद, नीमच, एरिनपुरा, देवली, ब्यावर और खेरवाड़ा, ठीक है, याद रखें नसीराबाद, नीमच, एरिनपुरा, देवली, ब्यावर और खेरवाड़ा। यहाँ पर ध्यान रखें छह छावनियों में कोटा जो है वो शामिल नहीं है, ठीक है, कोटा जो है वो कोई भी सैनिक छावनी नहीं थी, फिर भी वहां विद्रोह हुआ था। एजीजी लॉरेंस को मेरठ विद्रोह की सूचना कहाँ और कब मिली? एजीजी लॉरेंस को मेरठ विद्रोह की सूचना कहाँ मिली और कब मिली? तो एजीजी लॉरेंस को मेरठ विद्रोह की सूचना 19 मई अठारह सौ सत्तावन को मिली थी, ठीक है, कहाँ पर? माउंट आबू में मिली थी। और तभी से उसने जो राजाओं को सूचित कर दिया था कि राज्यों में जो है जो भी क्रांतिकारी जो हैं क्रांति फैला रहे हैं उनको न एंटर करने दें। नसीराबाद में सैनिकों ने कब विद्रोह किया? नसीराबाद में सबसे पहले विद्रोह किया गया था 28 मई अठारह सौ सत्तावन में। तो यहाँ पर एक और क्वेश्चन आ जाता है कि राजस्थान में सबसे पहले क्रांति जो है वह कहाँ से प्रारंभ हुई? तो नसीराबाद से हुई थी 28 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के समय छावनियों के मुख्यालय कहाँ थे? अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के समय राजस्थान में छह छावनियां थीं। नसीराबाद जिसकी मुख्यालय, जिसका मुख्यालय अजमेर में था, नीमच जिसका ग्वालियर में था, एरिनपुरा का पाली में मुख्यालय था, देवली का टोंक में था, ब्यावर का अजमेर में था और खेरवाड़ा का उदयपुर में था, ठीक है। ध्यान देना है इसमें कि छह छह जो है छावनियां थी राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय। इनके मुख्यालय जो है पूछा जा सकता है, नीमच का जो मुख्यालय कहाँ था? ग्वालियर में, नसीराबाद का अजमेर में, एरिनपुरा का पाली में, देवली का टोंक में, ब्यावर का अजमेर में और खेरवाड़ा का उदयपुर में।
राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ सर्वप्रथम कहाँ हुआ? तो सबसे पहले कहाँ हुआ? नसीराबाद में हुआ था 28 मई अठारह सौ सत्तावन को। नसीराबाद में किन अंग्रेजों की हत्या सैनिकों ने कर दी थी? तो यहाँ पर सैनिकों ने हत्या जो है किसकी की थी? मेजर स्पॉटिसवुड और न्यूबरी की हत्या कर दी थी और उसके बाद जो है यहाँ से दिल्ली प्रस्थान कर दिया था। ठीक है, पूछा जा सकता है नसीराबाद में किन अंग्रेज अफसरों की हत्या कर दी थी? तो यहाँ जो है न्यूबरी की हत्या और मेजर स्पॉटिसवुड की हत्या जो है वो कर दी गई थी। नीमच में विद्रोह कब और किसने किया? नीमच में विद्रोह कब और किसने किया? तो नसीराबाद के बाद विद्रोह होता है 3 जून अठारह सौ सत्तावन को नीमच में, और यहाँ पर मोहम्मद अली बेग के नेतृत्व में विद्रोह जो है वह किया जाता है। एरिनपुरा में विद्रोह कब हुआ था? एरिनपुरा में विद्रोह कब हुआ था? तो यहाँ विद्रोह 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह हुआ था। एरिनपुरा में विद्रोह किसने किया था? एरिनपुरा में विद्रोह जो है वह किसने किया था? तो यहाँ मोती खां, शीतल प्रसाद और तिलक राम, इन्होंने जो है विद्रोह किया था। चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा किस छावनी के सैनिकों ने दिया? चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा किस छावनी के सैनिकों ने दिया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ चुका है। एरिनपुरा छावनी जो है यहाँ के सैनिकों ने दिल्ली चलो दिल्ली मारो फिरंगी, ठीक है, एक क्या है कोट की दिल्ली चलो, है ना, ये नहीं है चलो दिल्ली मारो फिरंगी, ऐसा ही ये याद रखना है। इसका नारा लगाया और दिल्ली की ओर रवाना हो गए। ठाकुर कुशाल सिंह ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में क्रांतिकारियों का नेतृत्व कहाँ किया? ठाकुर कुशाल सिंह ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में क्रांतिकारियों का नेतृत्व जो है वह कहाँ किया? तो इन्होंने नेतृत्व जो है वो आउवा में किया था। तो क्या था कि 1817-18 की जो संधि हुई थी उससे पहले जो शासक थे, राजा महाराजा थे, तो वो जो है किस पर डिपेंड रहते थे? सामंतों पर डिपेंड रहते थे। लेकिन जैसे ही संधि हो जाती है तो उनकी जो है निर्भरता समाप्त हो जाती है सामंतों से, ठीक है। तो सामंतों को जो है इसका बहुत ज्यादा प्रभाव जो है उनके ऊपर पड़ता है, उनका बहुत ज्यादा नुकसान भी होता है। तो यहाँ पर आओवा, सलूम्बर, कोठारिया, यहाँ के जो ठिकाने थे जहाँ सामंत रहते थे, तो ये भी बहुत परेशान थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इन्होंने साथ दिया था, इसी वजह से क्रांतिकारियों का। अगला देखें क्वेश्चन नंबर 22 है, 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को बिठौड़ा कहाँ है? पाली में। इसमें कैप्टन हीथकोट और जोधपुर महाराजा तख्त सिंह की सेना को किसने पराजित किया था? तो इनको पराजित किया था ठाकुर कुशाल सिंह और क्रांतिकारी जो सैनिक थे उन्होंने, ठीक है। जो जोधपुर महाराजा तख्त सिंह थे उन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था, तो इनकी जो सेना है इसको पराजित किया आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह और सैनिकों ने।
18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को क्रांतिकारियों के साथ कुशाल सिंह और जोधपुर के पीए मोक मैसन या मेक मैसन के बीच कौन सा युद्ध होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन और ये युद्ध जो है चेलावासा का युद्ध या गोरे काले के युद्ध के नाम से जाना जाता है और इस युद्ध में भी कुशाल सिंह विजयी होता है। ठीक है, 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को जो विठोड़ा में युद्ध हुआ था और चेलावासा का युद्ध जो 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को हुआ था, दोनों ही युद्ध में कौन विजयी रहा? कुशाल सिंह। होम्स के नेतृत्व में सेना ने आउवा पर आक्रमण कब किया? होम्स के नेतृत्व में सेना ने आउवा पर आक्रमण कब किया? तो अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में होम्स जो है वह सेना लेकर आता है और आउवा के किले पर आक्रमण कर देता है, ठीक है, और उसके बाद जो है वो आउवा के किले पर अधिकार इनका हो जाता है। किसका? अंग्रेजों का। कोटा में क्रांति जो है कब और किसने की थी? कोटा जो है वो सैनिक छावनी तो नहीं थी, लेकिन यहाँ पर जो आम जनता थी उसने विद्रोह किया और यहाँ पर क्रांति जो है वो 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को होती है। किसके नेतृत्व में होती है? जयदयाल और मेहराव अली खां के नेतृत्व में होती है। कोटा में किसका सिर काट कर विद्रोही सैनिकों ने कोटा शहर में घुमाया? कोटा में किसका सिर काट कर विद्रोही सैनिकों ने कोटा शहर में घुमाया? तो कैप्टन बर्टन का सर काटकर विद्रोही सैनिकों ने कोटा शहर में घुमाया था। और कोटा के जो यहाँ पर महाराव थे, राजा थे, कौन थे? राम सिंह सेकंड थे, ठीक है। उनको नजरबंद कर दिया था, कोटा जो दुर्ग था उसी में ही कैद कर दिया था। तो जिन बच्चों ने चैप्टर पढ़ा है वो तो क्वेश्चन आंसर उनको बहुत अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे और समझ में भी आ रहे होंगे और याद भी देखिएगा इनको बहुत अच्छे तरीके से होंगे। स्टार्टिंग से ही मैं सबको बोलती आ रही हूँ, चैप्टर पढ़िए और उसके बाद क्वेश्चन आंसर देखिए, ठीक है। राजस्थान में सबसे सुनियोजित और सुनियंत्रित क्रांति कहाँ हुई? तो यहाँ पर कोटा में सबसे अधिक सुनियोजित और सुनियंत्रित क्रांति हुई। नसीराबाद में पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री थी और मुख्यालय कहाँ था? अजमेर में। उसके बाद नीमच, इसमें मेवाड़ राजपूताना रेजिमेंट थी और इनका मुख्यालय ग्वालियर में था। एरिनपुरा में जोधपुर लीजियन थी और पाली में मुख्यालय था। देवली में कोटा रेजिमेंट थी, ब्यावर में मेर रेजिमेंट थी। तो ये सभी रेजिमेंट भी आप नाम याद रखेंगे, ठीक है। नसीराबाद का तो आपको याद ही रखना है क्योंकि सबसे पहले जो है क्रांति जो है स्टार्ट करते हैं नसीराबाद सैनिक छावनी के लोग, ठीक है। तो यहाँ पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री तैनात थी। तो चैप्टर जो है वो आपका होता है पूरा और हर क्वेश्चन यानी इसमें जो 28 क्वेश्चन इस चैप्टर में निकल कर आए हैं ये सभी इंपॉर्टेंट है, एक भी क्वेश्चन आप नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। और इनको बार-बार रिवाइज करिए, वीडियो बार-बार देखिए, तभी आपको ये चीजें याद होंगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.